आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गर्मियों में हनीमून के लिए कुछ अच्छी जगहों के बारे में ये डेस्टिनेशन्स आपके हनीमून ट्रिप को लाइफ टाइम के लिए यादगार बना देंगी आये जानते हैं गर्मियों में हनीमून के लिए भारत की सबसे खाज जगें पहले नमबर पर है अंडमांड और निकोवार आइलेंड यह आइलेंड समुद्री जीवन और वाटर स्पोर्ट्स में इंट्रेस्ट रखने वाले कपल्स के लिए परफेक्ट समर हनीमून डेस्टिनेशन है यहां आप स्कूबर डाइविंग जैसे दूसरे वाटर स्पोर्ट्स को इंज्वाय करके अपने हनीमून ट्रिप को और जदा मज़दार बना सकते हैं अंडबान में आप है बलॉक दीप, राधानगर वीच, एलिफेंट वीच, सेकुलर जेल, नील आइलेंड, रॉस आइलेंड, राजीव गांदी वाटर स्पोर्ट कॉम्पलेक्स भी गूमने जा सकते हैं दूसरे नंबर पर है लदाक गर्मियों में हनीमून के लिए लदाक एक बेहदिक खूबसूरत जगह है यकीन मानिये लदाक का ठंडा मौसम, खूबसूरत बवादियां, एडवेंचर एक्टिविटीच आपको मंत्र मुख्द कर देंगी गर्मियों के मौसम में हनीमून पर जाने के लिए भारत की सबसे अच्छी जगहों में से एक है मेंगाले मेंगाले की खूबसूरती को शब्दों में बया नहीं किया जा सकता इसलिए इसका आनंद लेने आप यहां खोद आईए यहां आप चेरापूंजी, मौसिन राम, शीलॉंग, एलिफिंट फॉल्स, जैन्तिया हिल्स, उमियम जील्स, डवल डेकल लिविंग रूट विरिच, सेवन सिश्टर फॉल्स गूमने जा सकते हैं और हां अपनी इस ट्रिप में एशिया के सबसे स्वक्च गाउं मावलिन जाना विल्कुल मिस ना कीजिएगा हनीमून बजाने के लिए विश्ट जगों में से एक है गोवा, कई सारी सुन्दर विचेज, सुहाना मौसम, बेशुमार वेंजन, मस्ती जिभरा माहौल आपके हनीमून को स्पाइसी बना देगा यहां के सुन्दर समुद्री किनारे जो ना सिर्फ शान्ती का महौल देते हैं बलकि आप और आपके साथी को प्यार में डूबने का मौका भी देते हैं गुवा के फेमस समुद्री वीच जैसे मीरामर वीच, बागा वीच, आसाम सोल वीच पर आप पार्टी लेने का भी आयंद ले सकते हैं पाँचमे नमबर पर है लक्ष दीप हनीमून के लिए भारत की सबसे अच्छी जगों में से एक है लक्ष दीप बारत का खुबसूरत केंसासित प्रदेश है लक्ष दीप लक्ष दीप 36 दीपों का समू है जहां खूमने के लिए बहुत कुछ मौजूद है यहां आप समुद्र के किनारे अपने पार्टनर के साथ स्कून भरा समय शान्ती के साथ बिता सकते हैं लक्ष दीप में आप मिनिकॉय दीप, अगत्ती आईलेंड, बागरम दीप, करावत्ती दीप, कलपेनी दीप, मरीन संग्राले, कदमत आईलेंड घूमने जा सकते हैं इन सब जगों के अलावा आप मनाली, कुर्ग, उटी, श्रेनगर, सोनमर्ग, गुलमर्ग, पहलगाम, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश भी घुमने जा सकते हैं इसके लावा अगर आपको कोई मदद चाहिए हो, तो हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज जरूर कीजेगा, हम उसका रिपलाई अवश्य देंगे